Hi everyone, I am Dr. Sanjay Aggarwal. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं remaining questions of analytical and logical skills portion of CUET 2023 shift two actual paper. दो शिफ्ट में ये एग्जाम हुआ था, शिफ्ट टू और शिफ्ट थ्री में। बट जबकि 2022 में जब CUET के थ्रू एडमिशन होने शुरू हुए थे MCS में, तब खाली एक शिफ्ट में ही एग्जाम्स हुआ था, एग्जाम हुआ था। तो नंबर ऑफ शिफ्ट डिपेंड करती है नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स पे या कितने सारे स्टूडेंट्स उस कॉम्पिटिशन में अपेयर हो रहे हैं। सो ऑब्वियसली हर साल नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स बढ़ते जाएंगे, इन अदर वर्ड्स आपका कंपटीशन बढ़ता रहेगा, तो उसी हिसाब से आपकी प्रिपरेशन भी होनी चाहिए। आपके मेथड्स औरों के मेथड से बेटर होने चाहिए जो कम टाइम में आपको करेक्ट सॉल्यूशन दे सकें। एक बारी सिंपल सा रिव्यू कर लेते हैं ब्रीफली कि ये पेपर होता कैसे है। CUET में टोटल 100 क्वेश्चंस आते हैं, हर क्वेश्चन 4 मार्क्स का और negative marking minus one. Like if you give an incorrect answer तब आपको पेनल्टी मिलती है माइनस वन की। हर करेक्ट आंसर के लिए आपको 4 मार्क्स मिलते हैं। क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट नहीं करा तो ना आपको कुछ मिलता है ना आपका कुछ जाता है। बट ऑब्वियसली हमें ऐसी सिचुएशन नहीं आने देनी चाहिए। We have to try to attempt most of the questions correctly. दो पार्ट्स में पेपर डिवाइडेड होता है, दोनों पार्ट कंपलसरी होते हैं। पार्ट ए में 25 क्वेश्चंस होते हैं जिसमें जीके आता है, logical reasoning, logic means whole mathematical, quantitative and analytical skills, इसे हम खाली अभी reasoning बोल रहे हैं ब्रीफ करने के लिए, और साथ में कुछ क्वेश्चंस जीके के। पार्ट बी जिसमें 75 क्वेश्चंस होते हैं वो आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होता है। मतलब जैसे यदि आप MCA के लिए लेते हैं, MCA या MSc और उस सब के लिए कंबाइंड पेपर था 2023 में, तो उसके अंदर एक पोर्शन आता है मैथमेटिक्स का, एक पोर्शन आता है Computer Science का और एक पोर्शन आता है थिंकिंग का। थिंकिंग मीन्स अगेन reasoning. तो जो भी MCA के लिए एग्जाम देते हैं CUET के, उसमें reasoning इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अराउंड 25 टू 30 क्वेश्चंस reasoning के सेट हो जाते हैं हर बार इस एग्जामिनेशन में। उन्हीं क्वेश्चंस को हमने डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करा है। ऑलरेडी और पार्ट्स हम कर चुके हैं आपके साथ, पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3। आज हम करने जा रहे हैं पार्ट 4। ठीक है, इस तरह से इसलिए डिस्ट्रीब्यूट करा है कि आप क्वेश्चंस को ढंग से सीख सकें और समझ सकें टाइमली। तो शुरुआत करते हैं आज का लेक्चर। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन मिसिंग टर्म्स का है, like you given a series और उसमें आपको आइडेंटिफाई करनी है कि मिसिंग टर्म कौन सी होगी। अब इसमें आपको logic लगाना है और जैसे कि मैंने पहले भी बता रखा है, logic अप्लाई करने के लिए तीन स्टेप्स आप लोगों को रखने चाहिए। सबसे पहले आपको सोचिए, मतलब to try to think something, think something means you try to establish a logic. तो सबसे पहले आप logic को एस्टेब्लिश करते हैं, फिर आप उसे डाटा की हेल्प से वेरीफाई करते हैं और यदि वो वेरीफाई हो जाता है तो आप उसे अप्लाई करते हैं। जैसे सिंपल वे में यहाँ पे मैंने देखा पहली टर्म 4 है और दूसरी 10 है और मैंने कहा यार इसे ऑब्टेन करते हैं और मैंने बहुत सिंपल सा logic लगा दिया, इंटू टू प्लस टू, चार दूनी आठ और दो दस, ठीक है, 10 मेरा आ गया।
अब मैंने कहा फिर logic लगाते हैं, सेम logic मैंने यहाँ पे अप्लाई करा, दस इंटू टू प्लस टू, तो कितना आना चाहिए, दस दूनी बीस और दो बाईस आना चाहिए। बट ये जो मैंने logic लगाया है ये मेरी अगली टर्म भी तो देनी चाहिए, और अगली टर्म मेरी आनी चाहिए यदि मैं बाईस को दो से मल्टीप्लाई करूं और उसमें दो ऐड कर दूं। But twenty two into two plus two comes out to be what, forty six, which is not equal to eighty two. Hence ये जो भी logic हमने डेवलप करा है ना, that logic is wrong, ठीक है ना, that logic is wrong. तो कोई जादू तो होगा नहीं आपको एकदम से स्ट्राइक करे हुआ हो, या तो आपका क्वेश्चन पहले से करा हुआ हो कि आपने इतने सारे इस तरह के क्वेश्चंस कर रखे हों जो नॉर्मली हम अपने स्टूडेंट्स को प्रैक्टिस देते हैं इतनी सारी सीरीज की, और हम चाहते हैं कि ज़्यादातर टाइम सीरीज ऐसी आ जाए जो आप लोगों ने ऑलरेडी क्लास में कर रखी हो या हम लोगों के साथ करी हुई हो। तो हमने देखा कि ये तो फेल हो गया, तो दूसरा मेथड लगा के देखते हैं, करके देखते हैं और क्या हो सकता है इसमें। अब पहली टर्म है चार, तो सपोज मैंने इसके साथ अप्लाई करा इंटू थ्री, चार तीन बारह माइनस दो और मेरे पास आ गया दस। सपोज ये आ गया, ब्रैकेट में मैं खाली logic लिख रहा हूँ, मतलब ये ब्रैकेट वाला बॉडमास रूल नहीं अप्लाई कर रहे, खाली चार को तीन से मल्टीप्लाई करा, दो सेपरेट कर दिया, दस आ गया। दस को तीन से मल्टीप्लाई करा, दो सेपरेट कर दिया, दस तीन तीस माइनस दो अट्ठाईस, तो ये अट्ठाईस वाला आ गया जो मिसिंग टर्म है। सेम logic को आगे लेके गए हम, अट्ठाईस को तीन से मल्टीप्लाई करा, दो से माइनस करा, अट्ठाईस को तीन से जब आप मल्टीप्लाई करते हैं, आठ तीन चौबीस, चार दो हासिल, तीन दूनी छह और दो आठ, माइनस दो विच इज एटी टू। और आप खुद देखिए ये एटी टू और ये एटी टू सेम है। तो यही तीन स्टेप्स हैं। सबसे पहले ये आपने logic एस्टेब्लिश करा, ठीक है, आप यहां तक आए और ये जो logic हुआ ना ये आपका वेरीफाई हो गया, आपको दिख गया कि हाँ टर्म आपकी आ रही है। तो ये दो स्टेप्स हो गए, तो then it means जो भी आपने अप्लाई करा था दैट एप्लीकेशन वाज राइट। तो इस केस में अब हम कंफर्म है कि our answer has to be twenty eight। समझ आ रहा है? आगे भी आप ट्राई करेंगे ना, आप 82 को, यदि 82 को आप 3 से मल्टीप्लाई करके उसमें से 2 माइनस करके देखिए, you are going to get 244। So now this is the right logic. Clear है सब लोगों को? It was a good example and missing terms और completion of series is quite significant, quite important for us for all type of entrance examinations. क्योंकि बेसिकली ये reasoning ही तो है सारी की सारी कि आप किस तरीके से सोचते हैं चीजों को, एंड दैट सोचना इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब ये दो लिस्ट दी हुई हैं, हमें इन लिस्ट को मैच करना है, we have to match these two list. और मैंने बहुत बार अपनी क्लासेस में समझाया कि इस तरह के क्वेश्चंस में इन ए वे चार क्वेश्चन से एक क्वेश्चन मिलकर बना हुआ है, बट एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन के लिए टाइम कितना मिलता है हमें अप्रोक्सीमेटली एक मिनट। और ज्यादातर टाइम हम कोशिश करते हैं कि हम logic, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस टाइप के टॉपिक्स में टाइम सेव कर सकें और उस टाइम को हम मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम्स पे डिवोट कर सकें जहां पे ज्यादा टाइम की जरूरत होती है। बट जब हम मैथमेटिक्स डिस्कस करेंगे आपके साथ, जब भी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे एक मिनट से कम टाइम में आप उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, सबको नहीं बट काफी को, और कुछ काफी प्रॉब्लम भी यदि हम कम टाइम में सॉल्व कर देते हैं तो वो जो टाइम बचता है वो हमारी उन प्रॉब्लम्स के काम आ जाता है जो लेंदी होती है। मोर ओवर मैं अपने लेक्चर्स में डिस्कस करता हूँ ट्रिक्स।
कि किस तरह से एग्जाम अटेम्प्ट करना चाहिए। हर क्वेश्चन की वेटेज सेम है तो हमें वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट ही क्यों करने चाहिए पहले जो बहुत ज़्यादा टफ हो। तो हम बताते हैं आपको सर्च, स्कैन एंड सिंप्लीफाई कि किस तरीके से हम क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन सा क्वेश्चन पहले करना है, कौन सा क्वेश्चन बाद में करना है। That I will discuss in one of my lectures. Okay, अब यहाँ पे हम देखते हैं एनालॉगी की तरह इसे बनाया गया, एनालॉगस सिचुएशन बनाई गई है। 8 और 81 में जो रिलेशन है वही 64 और क्वेश्चन मार्क में होना चाहिए। That is what he is asking. अब 8 और 81 में हमने देखा कि जो 8 है, यदि मैं देखना चाहूं तो 8 is obviously 2 cube, everybody knows 8 is 2 cube. 81 क्या है देखते हैं, क्या किसी की पावर है। यदि मैं 3 स्क्वायर लेता हूं तो 9 आता है, 3 क्यूब लेता हूं तो 27 आता है, और 3 रेज टू 4 लेता हूं तो 81 आता है। तो मुझे स्ट्राइक करा कि यार ये तो 3 रेज टू 4 होना चाहिए, ठीक है ना। तो इट मीन्स 8 हो गया 2 रेज टू 3, 8 हो गया 2 रेज टू 3, और ये हो गया 3 रेज टू 4, 81। अब 64 क्या है, आठ छोटे चौसठ, आठ स्क्वायर, ठीक है। 64 इज 8 स्क्वायर। तो ऑब्वियसली नेक्स्ट वाला क्या होना चाहिए आप लोगों का, बट स्क्वायर नहीं लेना है मुझे, क्यूब लेना है। यहाँ क्यूब है तो यहाँ भी मुझे क्यूब लेना है, तो मैं कहूंगा नहीं नहीं यार ये तो सही नहीं है मेरा। तो क्या कोई ऐसा नंबर है जिसका क्यूब 64 है? 4 square is 16 and 16 into 4 is 64, so obviously it is 4 cube, क्योंकि सेम reasoning चाहिए ना, तो ये पावर दोनों की सेम चाहिए, तो इसलिए 8 square was not justified, although 8 square was also 64, but आपको चाहिए 4 क्यूब। तो सेम logic पे इसका मतलब जो आपका क्वेश्चन मार्क है that should be 5 raised to 4 using the same logic. यदि 8 2 क्यूब था तो 81 3 4 था, 2 cube is to 3 4 as is 4 cube is to 5 4। इससे नेक्स्ट नंबर, इससे नेक्स्ट पावर, इससे नेक्स्ट नंबर, इससे नेक्स्ट पावर, ठीक है। And what is 5 raised to 4? 5 square is 25, 5 cube is 125, 5 raised to 4 is 625, so it comes out to be 625 and 625 is this. इसका मतलब ये जो क्वेश्चन मार्क है दैट इज 4। इसका मतलब A is connected to 4। अब देखिए यहाँ A4 से कनेक्टेड नहीं है, गलत। A4 से कनेक्टेड नहीं है, गलत। A4 से कनेक्टेड नहीं है, गलत। A4 से कनेक्टेड है, सही। आपको कुछ और चेक करने की जरूरत ही नहीं है। स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि सारों को निकालने की कोशिश करते हैं। No, it is not at all needed, okay. और प्रैक्टिस एग्जामिनेशन के बाद या एग्जामिनेशन से पहले हम इन सबको कर सकते हैं। बट अब देखिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को करना है तो it is not taking more than 10 और 15 seconds. You just do it and then you know your answer, क्योंकि ए इनमें से किसी में भी 4 नहीं है तो मुझे और सारों को निकालने की जरूरत ही नहीं है।
ऑल दो और सब भी करे जा सकते हैं, दैट्स नॉट एन इशू, बहुत आराम से कर सकते हैं, ठीक है ना। तो थोड़ा सा मैं हिंट दे देता हूँ, आप फिर बाद में ट्राई कीजिएगा इसे, otherwise in some other of my lecture I will also do this. देखिए अब आप खुद देखिए यहाँ पे कैसे कर सकते हैं। ये जो है आपको 42 क्या दिख रहा है, सात छिक बयालीस, अट्ठे सत्ते छप्पन। Okay, and next you can yourself see 11 into 10, so it should obviously be 12 into 11. तो ऐसे आप प्रोग्रेशन में जा सकते हैं, you can just move like this, it is not difficult. But ये अपने आप में एक इंडिपेंडेंट क्वेश्चन है और ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है NIMCET एंड CUET में। NIMCET में इस तरह की मैचिंग प्रॉब्लम्स नॉर्मली नहीं आती हैं, बट CUET में मैचिंग प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा आती हैं। तो इन्हें वो इन्होंने ए, एक प्रॉब्लम में इन्होंने कई सारी प्रॉब्लम मर्ज कर दी होती हैं। ओके, इसी तरह 48 भी निकाल सकते हैं। अब देखते हैं क्या किसी की पावर 48 के आसपास है। यस, 49। व्हाट इज 49? 7 स्क्वायर। तो हमें यहाँ पे दिखाई दिया कि इट इज 7 स्क्वायर माइनस 1, सत्तर उनचास माइनस 1, एक सौ बाईस, इलेवन स्क्वायर प्लस 1, ठीक है ना। अब देखिए 7 square minus 1, 11 square plus 1, it is so obvious. इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को यदि मैं एग्जाम में ये करना होता तो मैं खाली इसी स्टेज पे अपना आंसर दे देता जो मैंने ए को निकाल लिया था 4, बट अभी हम खाली प्रैक्टिस के लिए कर रहे हैं because it's basically meant for teaching you things so that you can become expert in such type of things. इसलिए मैं इनको भी करके दिखा रहा हूं आपको, अदरवाइज एग्जामिनेशन में इसको करने की कोई जरूरत नहीं थी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में। अब यहाँ पे देखिए 169 क्या है, मेरे ख्याल से बहुत ऑब्वियस है। 169 होता है 13 स्क्वायर, अब आप खुद देख सकते हैं। सो ये हो गया 13 स्क्वायर माइनस 1, क्लियर है। अब नेक्स्ट क्या लूं, अब देखिए 7 यहां था, 11 यहां था, 4 का सम हुआ तो ये हो जाएगा 17 स्क्वायर प्लस 1, 7 और 4 11, 11 स्क्वायर 121 प्लस 1 122, 13 स्क्वायर 169 माइनस 1, तो 7 और 4 11, बेस में देखना पड़ेगा ना डिफरेंस कितना है, तो उतने 4 का इंक्रीमेंट इसे दे दिया 17 square plus 1। So this way you can do all such problems, ठीक है। कहीं कोई कंफ्यूजन किसी को भी, anybody having any confusion you can ask me later, you can write it in the comment section और you can ask in the doubt class also. Okay, और आप डायरेक्टली भी मेल कर सकते हैं, सारी डिस्क्रिप्शंस दी हुई होती है इस लेक्चर के नीचे, आप डायरेक्टली भी मेल कर सकते हैं if you have any comment, if you have any query, if you want us to solve some more questions for you, we will happily be doing that. Okay, you just intimate about it. The basic purpose is that you should be benefited by it. अब ये वाला खाली रह गया, इसको और करके दिखा देते हैं आपको। I will do this for you. इसमें लेफ्ट हैंड साइड पे क्वेश्चन मार्क है, तो हम इन दोनों का रिलेशन निकालेंगे, 210 का और 380 का। मैं इसे यहां पे कर रहा हूं आपके लिए नीचे 210, और यहाँ पे 380। तो एकदम मुझे स्ट्राइक करता है कि सारे में कुछ ना कुछ पावर की बात हो रही है। तो यदि मैं 20 स्क्वायर लेता हूँ 400, 400 में से 20 गया 380, 20 स्क्वायर माइनस 20। अब 210, क्या 210 के आसपास कोई किसी की पावर है? इज देयर सम पावर? मेरे ख्याल से 15 स्क्वायर, 15 स्क्वायर इज व्हाट? 15 स्क्वायर आपका यहाँ पे आया और 15 स्क्वायर में से आप यदि 15 करते हैं तो आपको मिल जाता है 210। 15 स्क्वायर होता है 225, 225 में से 15 गया 210। सेम logic आप लेफ्ट हैंड साइड पे लगा सकते हैं 182। बट अगेन इन दोनों में फर्क देख लीजिए, ये 15 था, ये 20 था। जैसे यहाँ पे 7 था, ये 11 था, तो आपको 4 ऐड करना पड़ा। यहाँ पे आपको 15 है, 20 है। तो अब आपने देखा 182, व्हाट इज योर 182? 182 यदि हम इसी तरीके से देखते हैं पावर की फॉर्म में, और फिर हमें क्वेश्चन मार्क अपना देखना होगा कि क्या होगा। तो इस केस में जो आपका 182 आ रहा है, 182 इज 14 स्क्वायर माइनस 14, ठीक है ना। So it is 14 square minus 14। So ये question mark should be 19 square minus 19। जैसे 15 में 5 ऐड कर दिया 20, इसी तरह 14 में 5 ऐड कर दिया 19, 19 square minus 19। So this way you will be able to solve it, but no doubt it was a very good question. तो आपको चार क्वेश्चंस के logic इसमें पता चल गया। You must be happy. Okay, next question. Again it's a question from blood relationship, जिसमें हम फैमिली ट्री कंस्ट्रक्ट करते हैं। इस तरह के क्वेश्चन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं CUET में, तो बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं ऐसे। ओके, देखते हैं इसे पढ़ के। 8 मेंबर्स हैं एक फैमिली में, there are 8 members in the family, Bravo and Priya are siblings. पहले हम सिंबल्स देख लेते हैं। ये सिंबल हम यूज करते हैं फीमेल के लिए, ये मैंने पहले भी बताया है। ये सिंबल हम यूज करते हैं मेल के लिए। ये सिंबल हम यूज करते हैं मैरिड कपल के लिए। ये सिंबल हम यूज करते हैं सिबलिंग्स के लिए, भाई बहन वगैरह के लिए। और ये सिंबल हम यूज करते हैं, अ, difference of one generation, difference of one generation, मतलब father son, mother daughter, mother son, उसके लिए हम ये वर्टिकल लाइन यूज करते हैं। हॉरिजॉन्टल लाइन यूज करते हैं भाई बहन वगैरह के लिए, सिबलिंग्स के लिए। ये इक्वालिटी का साइन यूज करते हैं कपल्स के लिए, ये दो हॉरिजॉन्टल लाइंस, ये फीमेल के लिए सर्कल और ये मेल के लिए circle. Bravo and Priya are siblings, तो भाई बहन हो गए प्रिया, तो आपने बना लिया यहाँ पे, यहाँ पे आपने प्रिया बना लिया और यहाँ पे आपने ब्रेवो बना लिया।
सिबलिंग्स हैं। Angel is Kajal's granddaughter and Kajal is Priya's mother in law. तो अब देखिए कितनी जनरेशन की बात हो रही है। काजल की मदर इन लॉ, काजल प्रिया की मदर इन लॉ है और साथ ही साथ Angel is Kajal's granddaughter. तो तीन जनरेशन की बात हो रही है। तो यहाँ पे काजल की जनरेशन है, यहाँ पे प्रिया की जनरेशन है और यहाँ पे, आ, एंजल की जनरेशन है। यहाँ तक आपको क्लैरिटी है सब लोगों को, ठीक है ना। तो यहाँ पे काजल की जनरेशन रहेगी। तो देख लेते हैं क्या बनाएंगे। Kajal is Priya's mother in law, तो Kajal is mother in law, तो ये काजल आ गई। अभी किससे शादी हुई है ये देख लेंगे अभी बाद में। और इसकी भी प्रिया की भी अब Angel is Kajal's granddaughter, Kajal is Priya's mother in law. तो यहां से ये तो आ ही गया। ओके, थोड़ा सा करेक्शन करनी पड़ेगी हमें, क्योंकि मदर इन लॉ का मतलब है थोड़ा सा शिफ्ट करेंगे। ब्रेवे तो भाई है, तो मदर इन लॉ के लिए हम यहाँ पे बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पे इसका कोई हस्बैंड होगा, मदर इन लॉ है तो कोई तो हस्बैंड होगा ना इसका, ये हस्बैंड होगा। तो यहाँ पे हमें काजल बनाना चाहिए और ये काजल का हस्बैंड और ये बॉर्न, ठीक है। काजल प्रिया की mother in law. Angel is the Kajal's granddaughter. अभी देखते हैं ग्रैंड डॉटर किस जगह जाएगी। ओके, ऑब्वियसली यहीं पे जाना चाहिए। Jiva is a married woman and is older than Tim. Tim is the son of Sam who is the brother in law of Bravo. अब वो कह रहे हैं Tim is the son of Sam who is the brother in law of Bravo. Bravo की बहन पी है प्रिया, और ब्रेवो का मदर इन लॉ सैम है, तो ये आपका सैम आ गया। और सैम का सन कौन है? टिम है, तो सैम का सन एक टिम हो गया, ठीक है क्या। और Angel is Kajal's granddaughter, तो ये सीक्वेंस यहां से आ रही है, तो यहां पे आपकी काजल आ गई। देखते रहिए, it's so interesting. Okay, Jiva is a married woman and is older than Tim. अब Jiva married woman and older than Tim है, तो इस जनरेशन में तो है नहीं जीवा, और मैरिड मैन है ये तो बच्चे, तो इधर यहाँ पे जीवा आ गई आपकी। Smith is the eldest male in the family, तो ऑब्वियसली ये स्मिथ हो गया। ये मैं पूरा लिख देता हूं क्योंकि एस सिंबल ऑलरेडी नीचे यूज हो गया। यहां भी मैं सैम कर देता हूं, चलिए। तो देखिए ये फैमिली डायग्राम बनी है। Angel is not Jiva's daughter, वो तो ऑब्वियस है। एंजल इज ये, ये this was sorry this was Angel.
एंजल जीवा की डॉटर नहीं है तो इस तरीके से आ गई। कहीं भी कोई कंफ्यूजन है, just look at the diagram, one by one देखते रहिए। आठ मेंबर्स हैं, दो दो चार दो छह दो आठ हो गए। Bravo and Priya are sibling, Bravo and Priya are siblings. Angel is Kajal's grand daughter, ठीक है। Kajal is Priya's mother in law. अब काजल प्रिया की मदर इन लॉ है और एंजल काजल की ग्रैंड डॉटर है, तो ऑब्वियसली प्रिया की डॉटर होनी चाहिए एंजल। यहां तक क्लियर है? And I am saying Jeeva is a married woman and is older than Tim, तो जीवा इससे मैरिड हो गई। Tim is the son of Sam who is the brother in law of Bravo, तो ब्रेवो का ब्रदर इन लॉ सैम है और टिम इनका बेटा है, यहां पे भी सही हो गया। Smith is the eldest male in the family, तो स्मिथ यहां पे हो गया। So how is Bravo related to Jeeva, आप खुद देख सकते हैं how is Bravo related to Jeeva. So Bravo is husband of Jeeva. कहीं कोई confusion? So that was a very good example based on blood relationship. Next question, and this is very important. We do a lot of practice on this in our classes, and we write large number of questions on blood relationship in our test series also, in our mocks, you know, full length mock and, uh, unit specific mock. We write such problems because we need our students to have lot of practice on this. It's not like mathematics की same question repeat हो रहा है, आपको आंसर चाहिए। इसमें हम थोड़ा सा ट्विस्ट कर देंगे, ये diagram will change, और diagram will change, it means you need to know the concept. Okay, next, find out the trend and choose the missing character from the given alternative. ये ऑल्टरनेटिव्स हैं, आपको बताना है इसमें क्या होगा। तो कई बार हम क्या कहते हैं कि ये जो टेबल है ना, इसको आप एक सीरीज की तरह लिख लीजिए, two five ten, this is one way of doing it. Okay, seventeen question mark thirty seven, you just write it like this, fifty sixty five and eighty two. और अब देखिए क्या रिलेशन इनमें बन सकता है। मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूं जस्ट टू सी। यहाँ पे आपने थ्री ऐड करा, two plus three five, five plus five ten, ten plus seven seventeen. It is so obvious. दो का इंक्रीमेंट हो रहा है, तीन और दो पाँच, पाँच और दो सात, तो यहाँ पे ऑब्वियसली क्या होना चाहिए, नौ होना चाहिए। एंड सत्रह और नौ किसके बराबर आ गया, छब्बीस। तो यदि मैं यहाँ पे छब्बीस लेता हूँ तो एक बार कंफर्म कर लेते हैं, यहाँ पे ग्यारह आना चाहिए। Okay, thirty seven, so twenty six is the right answer. अब खुद देखिए इन पांच क्वेश्चंस में से दो तो मिसिंग टर्म्स के क्वेश्चन आ ही चुके हैं अब तक। और देखिए पहला क्वेश्चन भी मिसिंग टर्म का था, उसके बाद ये कोडिंग डिकोडिंग टाइप कह सकते हैं आप, या मिसिंग टर्म की तरह से वैसे एनालॉजी करते हैं हम इसे, और आप कोडिंग डिकोडिंग या एनालॉजी या मिसिंग टर्म किसी की भी तरह से इसे इंटरप्रेट कर सकते हैं आप। ये आपका ब्लड रिलेशनशिप पे आ गया, ये आपका ट्रेंड्स पे आ गया, and then comes the final question.
of this particular part. Consider the adjoining diagram. What is the minimum number of different colors required to paint the figure such that no two adjacent regions have same color? हम ये कह रहे हैं किन्हीं भी दो एडजेसेंट में सेम कलर नहीं होना चाहिए, मतलब जो कलर यहाँ है वो यहाँ नहीं होना चाहिए, जो यहाँ है वो यहाँ नहीं होना चाहिए, यहाँ और यहाँ सेम नहीं होना चाहिए, यहाँ और यहाँ सेम नहीं होना चाहिए, यहाँ और यहाँ सेम नहीं होना चाहिए। जो कलर यहाँ है वो इधर नहीं होना चाहिए कहीं पे भी, क्योंकि ये सिंगल बैंड है ना, सिंगल कलर होगा, तो जो भी कलर यहाँ यूज कर लिया वो यहाँ कहीं नहीं यूज होना चाहिए। जो कलर यहाँ यूज हो गए उनमें से कोई भी यहाँ नहीं होना चाहिए, और जो यहाँ यूज हो गया वो यहाँ नहीं यूज होना चाहिए। अब वो पूछ रहा है कम से कम कितने कलर्स की जरूरत पड़ेगी, एटलीस्ट हाउ मेनी कलर्स। तो हम करके देख लेते हैं कि हम क्या करेंगे। देखिए एक दो, यहां से हम काउंटिंग शुरू कर रहे हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, यहाँ पे नौ ब्रांचेस हैं। यदि हम दो कलर यूज करते हैं खाली यहाँ पे, मतलब हम क्या करते हैं, हम सोचते हैं कि दो यहाँ पे ले, एक यहाँ पे सपोज रेड ले लिया, समझने के लिए खाली यहाँ पे रेड ले लिया, यहाँ पे ग्रीन ले लिया, यहाँ पे रेड ले लिया, यहाँ पे ग्रीन ले लिया, यहाँ पे रेड ले लिया, यहाँ पे ग्रीन ले लिया, यहाँ पे रेड ले लिया, यहाँ पे ग्रीन ले लिया, तो यहाँ पे रेड दिक्कत दे देगा ना। जैसे यहाँ रेड आया, रेड और रेड सेम हो गया। वैसे भी दो कलर यदि मैं लेता और नौ पार्ट्स में मैं डिवाइड करता तो कहीं ना कहीं क्लैश होना ही था, बट क्योंकि, uh, nine is not divisible by two, but yes nine is divisible by three, तो एक्चुअली मुझे तीन कलर लेने चाहिए। तो यहाँ पे सपोज मैंने ब्लू ले लिया। अब देखिए मेरी ये कंडीशन तो सही हो गई, कहीं भी दो एडजॉइनिंग में सेम नहीं है। अब यहां जो कलर आ रहा है वो यहां नहीं होना चाहिए, तो ब्लू रेड एंड ग्रीन में यूज कर चुका हूं, ठीक है। सपोज मैंने यहां पे यूज कर लिया पर्पल कलर, तो मैंने ब्लू यूज कर लिया, मैंने रेड यूज कर लिया, मैंने ग्रीन यूज कर लिया और मैंने पर्पल यूज कर लिया। अब यहां पे देखते हैं एक दो तीन चार पांच छह, यहां तो आप चाहे रेड और ग्रीन दो यूज कर लो, रेड ग्रीन दो से भी काम चल जाएगा क्योंकि छह है, दो का मल्टीपल है, रेड ग्रीन से काम हो जाएगा। कहीं कोई कंफ्यूजन किसी को? और यहाँ अंदर फिर आप पर्पल ले लो, कोई इशू नहीं है। और यहाँ पे रेड और ग्रीन में से कोई ले लो, चाहे आपका मन है आप ब्लू ले लो, हार्डली मैटर्स। तो बेसिकली इनसे ज्यादा कलर्स की जरूरत नहीं है और इनसे कम कलर्स में काम नहीं चल पाएगा, क्योंकि दिक्कत क्या है, बाहर नौ पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है ना, and two is not a divisor of nine, three is a divisor of nine, तो तीन पार्ट्स में तो मुझे इसे डालना ही पड़ता, तीन कलर कम से कम डालना ही पड़ते हैं। <coughs> तो इसका मतलब तीन कलर यहाँ पे, एक कलर यहाँ पे, how many colours, minimum number of colours, it has to be four. तो कम से कम चार कलर्स की हमें जरूरत पड़ेगी। एक डायग्राम की तरह भी आपको डिपिक्ट करके दिखा देते हैं। ये देखिए, ये स्ट्रक्चर इस तरीके से भी समझ सकते हैं। एक कलर ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, तीन, और एक ये हो गया, चार। इस तरह की एक डायग्राम भी बनाई जा सकती है। आई होप सबको क्लियर है। चार कलर से कम कलर्स लेने पे हम इस डायग्राम को पेंट नहीं कर पाएंगे, subject to the conditions given to us.
So that was the last part, the part 4 of shift 2 paper of CUET 2023. I hope आपको समझ में आया होगा। इस स्क्रिप्ट के लिए आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं हम लोगों को, तो जो भी यहाँ पे बोर्ड पे लिखा हुआ है questions as well as answers वो आपको pdf फॉर्मेट में मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में आप देखेंगे तो आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पे आप अपनी रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। आप यदि चैनल सब्सक्राइब करते हैं तो आप पे नोटिफिकेशंस आती रहेंगी। आपकी, आपकी प्रिपरेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इस सारे तरह के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, PYQs as well as जो न्यू टॉपिक्स हम टेकअप करते हैं अपने लेक्चर्स में। So I hope it must have helped you. All the best, see you soon.